नमस्कार friends, welcome to study with Neelam. First of all wish you very very happy new year 2021। नया साल है, नई शुरुआत होगी कुछ लोगों की, लेकिन मैं ये मानती हूँ कि आप लोग जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करने वाले स्टूडेंट हैं उनकी शुरुआत वैकेंसी आने से ही हो गई है। तो आप सभी के सामने बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ आएंगी। आप सभी को हमारी Studywithneelam टीम की तरफ से ये बहुत सारी शुभकामनाएं कि इस नव वर्ष के सभी पल आपके लिए खुशी भरे हों और आपके सपने जो भी आप बनना चाहते हैं, आप पीएससी चाहते हैं, आईएएस चाहते हैं, SSC चाहते हैं, Railway चाहते हैं, जिसमें भी आपका सिलेक्शन हो वो जल्दी से जल्दी आपको 2021 में ही आपका सपना पूरा हो और आप जल्दी से जल्दी सिलेक्शन लें। इसी शुभकामना के साथ चलिए हम बढ़ते हैं आगे और करते हैं हमारा आज का लेक्चर शुरू। 1 जनवरी 2021 का पहला Current Affairs हमारा वीडियो। और पहला क्वेश्चन है हमारा आज का, हाल ही में केंद्रीय कैबिनेट ने निम्नलिखित में से किस स्वदेशी मिसाइल प्रणाली में से एक के निर्यात को मंजूरी दी है? तो यहाँ हमारा राइट आंसर होगा आकाश मिसाइल। आकाश मिसाइल को केंद्रीय कैबिनेट के द्वारा निर्यात करने की मंजूरी दे दी गई है। इसमें कुछ समय पहले आपने न्यूज़ में सुना भी होगा, ब्राज़ील, वियतनाम, यूएई और फिलीपींस देशों ने इंटरेस्ट दिखाया था आकाश मिसाइल को खरीदने के लिए। जो आकाश मिसाइल है ये एक medium range mobile surface to air missile है और ये किसके द्वारा विकसित की गई है? तो ये विकसित की गई है डीआरडीओ के द्वारा। भारतीय नौसेना ने इसे 2014 में और भारतीय वायुसेना ने इसे 2015 में उपयोग में लाया है और ये दोनों सक्सेसफुली इसे उपयोग कर भी रहे हैं। ओके, जो आकाश मिसाइल है इसके निर्यात को मंजूरी या एक्सपोर्ट को मंजूरी दी गई है क्योंकि भारत सरकार को जो 5 बिलियन निर्यात का लक्ष्य पूरा करना है उसके लिए यह इसके व्यापार को मंजूरी देना इस ओर बढ़ने की तरफ एक महत्वपूर्ण कदम होगा। तो ये आप याद रखेंगे, आकाश मिसाइल। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में 30 दिसंबर 2020 को किसके द्वारा, ये मिसप्रिंट हो गया है 12, ये 2020 को किसके द्वारा 34वें प्रगति एकीकृत संवाद, संवादात्मक मंच की अध्यक्षता की गई है? तो राइट आंसर होगा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा। तो प्रगति का फुल फॉर्म क्या होता है? Proactive governance and timely implementation. Proactive government and timely implementation. देखिए, जो केंद्र शासित प्रदेश हो या यूनियन टेरिटरी हो, वहाँ पर कोई भी जो बड़े प्रोजेक्ट हैं उनसे जुड़े हुए विभिन्न प्रकार की जो प्रोग्रेस है, जो उसकी प्रगति रिपोर्ट है, उस पर प्रधानमंत्री स्वयं बात करते हैं। ओके, और बात करने के साथ ही जो लोकल अधिकारी होते हैं उस प्रोजेक्ट से जुड़े हुए, उनसे भी वो संवाद करते हैं। तो ये जो प्रोग्राम है ये कब प्रारंभ हुआ था? 2015 में। और ये इसकी 30 दिसंबर 2020 को कौन सी बैठक थी? तो ये चौंतीसवीं थी। तो ये आप याद रखेंगे। कौन करता है इसको? तो इसको आयोजित किया है प्रधानमंत्री द्वारा, इसको होस्ट किया जाता है proactive governance and timely implementation programme. Okay, चौंतीसवीं बैठक थी, इसलिए नंबर आप याद रखेंगे। कब प्रारंभ हुई? 2015 में। नेक्स्ट है, हाल ही में समाचारों में चर्चा में रहा ब्रह्मपुत्र आमंत्रण अभियान का संबंध निम्न में से किससे है? तो राइट आंसर होगा इसका संबंध है एक रिवर राफ्टिंग अभियान। ओके, जो ब्रह्मपुत्र नदी है उस पर ये राफ्टिंग अभियान प्रारंभ किया गया इस तरीके का, और इसका उद्घाटन में शामिल थे किरण रिजिजू। कौन है ये किरण रिजिजू? ये हमारे केंद्रीय खेल मंत्री और इसके साथ ही जल शक्ति और सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता राज्य मंत्री श्री रतन लाल कटारिया ने भी इसमें भाग लिया। ये कहाँ से प्रारंभ हुआ है? तो ये प्रारंभ हुआ है अरुणाचल प्रदेश से, और कहाँ पर जाकर बढ़ेगा ये आगे? ये बढ़ेगा आगे असम में। ओके, तो ये आप याद रखेंगे, ब्रह्मपुत्र आमंत्रण अभियान कहाँ से प्रारंभ हुआ? अरुणाचल प्रदेश से। और क्या है ये? रिवर राफ्टिंग अभियान है। नेक्स्ट देखते हैं अरुणाचल प्रदेश के बारे में। तो ये रहा मैप में अरुणाचल प्रदेश, राजधानी है ईटानगर, राज्यपाल हैं बी डी मिश्रा और यहाँ के मुख्यमंत्री हैं पेमा खांडू। सबसे पहले सूर्योदय कहाँ होता है? तो ये अरुणाचल प्रदेश में ही होता है। ओके, अरुणाचल प्रदेश का तेईसवां जिला शियोमी, चौबीसवां जिला लेपेरादा और पच्चीसवां जिला इसका बना है पक्के केसार। पक्के पागा हॉर्नबिल फेस्टिवल ये राजकीय महोत्सव घोषित किया गया है अरुणाचल प्रदेश का। और जो जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के अनुसार देश का 30% ग्रेफाइट के जो भंडार है वो किस राज्य में संरक्षित है? तो ये हैं अरुणाचल प्रदेश में। केजांग डी थोंग, इन्हें मिला है दादा साहब फाल्के पुरस्कार शॉर्ट फिल्म 2020 का, किसके लिए? इनकी शॉर्ट फिल्म ची लूपो के लिए। तो ये इतने पॉइंट आप अरुणाचल प्रदेश से याद रखेंगे। नेक्स्ट है, हाल ही में लॉन्च की गई पुस्तक in pursuit of justice, in pursuit of justice निम्न में से किसकी आत्मकथा है? तो राइट आंसर होगा यहाँ पर हमारा राजेंद्र सच्चर। देखिए राजेंद्र सच्चर का नाम 2006 से ही बहुत ज्यादा चर्चा में रहता है, क्योंकि सच्चर कमेटी का गठन किया गया था 2005 में। किसके द्वारा? मनमोहन सरकार के द्वारा। किससे संबंध था सच्चर कमेटी का? तो ये आप हमेशा याद रखिएगा, अल्पसंख्यकों की जो शिक्षा, उनकी स्थिति, सामाजिक स्थिति, धार्मिक स्थिति, उससे संबंधित यह रिपोर्ट तैयार की गई थी। किसकी अध्यक्षता में? राजेंद्र सच्चर की अध्यक्षता में समिति गठित हुई 2005 में, रिपोर्ट प्रकाशित हुई 2006 में।
और जब जब सरकार अल्पसंख्यकों के सुधार की बात करती है तब सच्चर कमेटी की अनुशंसाओं को लागू करने की बात हमेशा आती है। तो राजेंद्र सच्चर तो इनका तो निधन हो चुका है, इनके मरणोपरांत इनके फैमिली के द्वारा जो इनके, अ, संस्करण थे, जो भी कोई इनका संग्रह था, उसके आधार पर इस ऑटोबायोग्राफी को तैयार किया गया है। और ये पूर्व जस्टिस भी रह चुके, पूर्व न्यायाधीश भी रह चुके राजेंद्र सच्चर। तो ये आप इनकी ऑटोबायोग्राफी याद रखेंगे, in pursuit of justice. Okay, ये 403 पेजों की एक रिपोर्ट जारी की गई थी, तब से ही ये चर्चा में थे। याद रखिएगा किसके समय, मनमोहन सिंह प्रधानमंत्री थे। ओके, अनुपम खेर की बुक आई थी your best day is today. Kailash Satyarthi की बुक आई थी कोविड नाइन्टीन सभ्य संकट और सभ्यता का समाधान। और प्रेम प्रकाश की पुस्तक आई थी रिपोर्टिंग इंडिया। और राजेंद्र सच्चर की ऑटोबायोग्राफी आई है इन परस्यूट ऑफ जस्टिस। तो ये सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आप याद रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन, ये रही इनकी ऑटोबायोग्राफी। हाल ही में निम्न में से किस राज्य में पीपीपी मॉडल, पीपीपी का फुल फॉर्म होता है पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप, सार्वजनिक निजी भागीदारी मॉडल पर आधारित देश का पहला एथेनॉल संयंत्र स्थापित करने के लिए समझौता एमओयू मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग हस्ताक्षर किए गए हैं? तो राइट आंसर होगा छत्तीसगढ़। देखिए देश में इथेनॉल प्लांट बहुत सारे हैं, ठीक है, लेकिन वो क्या है, सार्वजनिक क्षेत्र के हैं, गवर्नमेंट पीएसयूज हैं। लेकिन पहली बार पीपी मॉडल के आधार पर प्राइवेट कंपनी के साथ सरकारी, सरकार मिलकर क्या करेगी, एथेनॉल प्लांट को स्थापित करेगी। कहां पर? छत्तीसगढ़ में। तो छत्तीसगढ़ के जो मुख्यमंत्री हैं उन्होंने इस, एमओयू के समय ये उपस्थित रहे और ये एमओयू साइन किया गया। कौन है छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री? तो भूपेश सिंह बघेल हैं। तो ये आप याद रखेंगे, पहली बार हुआ है ये छत्तीसगढ़ में स्थापित किया जाएगा। यहाँ हम अदर ऑप्शंस को देख लेते हैं जो इंपॉर्टेंट है। प-, ये क्या बन रहा है यहाँ पर, हॉकी का सबसे बड़ा स्टेडियम बनाया जा रहा है ओडिशा में। ओडिशा के सीएम कौन है? नवीन पटनायक। गुजरात, यहाँ पर देश की पहली लिथियम रिफाइनरी स्थापित की जा रही है। उत्तराखंड, यहाँ पर स्थापित किया गया है देश का पहला पॉलिनेटर पार्क। और छत्तीसगढ़ हम देख चुके हैं देश का पहला इथेनॉल संयंत्र पीपीपी मॉडल पर। अब हम बात करते हैं छत्तीसगढ़ की। तो ये रहा मैप में छत्तीसगढ़, राजधानी है रायपुर, राज्यपाल है अनुसुईया उइके और मुख्यमंत्री हैं भूपेश सिंह बघेल। स्वास्थ्य सुरक्षा अभियान प्रारंभ किया गया था छत्तीसगढ़ सरकार के द्वारा। गोधन न्याय योजना, गोधन को बढ़ावा देने के लिए शहरी भूमि प्रदान पहल प्रारंभ की गई थी और मुख्यमंत्री स्लम स्वास्थ्य योजना प्रारंभ की गई थी। पढ़ाई तुहार द्वार योजना, पढ़ाई तुहार द्वार पोर्टल भी लॉन्च किया गया था और इंदिरा वन मितान योजना भी छत्तीसगढ़ सरकार के द्वारा हाल ही में प्रारंभ किए गए कुछ महत्वपूर्ण अभियान और योजनाएं। तो इन सभी को आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में Railway बोर्ड के नए चेयरमैन और सीईओ निम्न में से किसे नियुक्त किया गया है? तो राइट आंसर होगा सुनीत शर्मा।
सुनीत शर्मा बन गए Railway बोर्ड के नए चेयरमैन और सीईओ। और इन्होंने किसका स्थान लिया है? तो विनोद कुमार यादव का स्थान लिया है सुनीत शर्मा ने। ओके, तो इन्हें आप याद रखेंगे। अदर ऑप्शंस हैं के गोपाल कृष्णन, इन्हें बनाया गया है आरबीआई इनोवेशन हब का पहला अध्यक्ष। यशवर्धन कुमार सिन्हा ये बन गए चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर। और विशाल वी शर्मा ये बने हैं यूनेस्को में भारत के स्थायी प्रतिनिधि, जो सुनीत शर्मा हैं। तो इनका रहा ये रहा इमेज, तो इन्हें आप याद रखेंगे सुनीत शर्मा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में सीआईएसएफ के नए डायरेक्टर जनरल के रूप में निम्न में से किसे नियुक्त किया गया है? तो महाराष्ट्र पुलिस के चीफ जो हैं सुबोध कुमार जायसवाल, ये बन गए हैं सीआईएसएफ के नए director general, director general Subodh Kumar Jaiswal. Okay, तो सीआईएसएफ का फुल फॉर्म क्या होता है? Central industrial security force. Central industrial security force कब हुई थी सीआईएसएफ की स्थापना? तो इसकी स्थापना की गई थी 10 मार्च 1969 को, 10 मार्च 1969। और अब इसके नए डीजी बन गए हैं सुबोध कुमार जायसवाल। अदर ऑप्शंस को हम देख लेते हैं। तो जो सुनील कुमार हैं ये बन गए हैं बीएसएफ के director general, border security force के डायरेक्टर जनरल। और बीएसएफ का स्थापना दिवस कब मनाया जाता है? 1 दिसंबर को 2020 में मनाया गया इसका छप्पनवा स्थापना दिवस, तो ये भी आप याद रखेंगे। आर्या राजेंद्रन ये देश की सबसे कम उम्र की मेयर बनने वाली पहली व्यक्ति हैं और पहली महिला हैं, ठीक है। 21 वर्ष में बन रही हैं ये मेयर, कहाँ की बन रही हैं? तो तिरुवनंतपुरम की बन रही हैं, तो ये भी आप याद रखेंगे। रजत दत्ता ये भी इंपॉर्टेंट है, जो भारतीय सेना के तीनों समूह हैं, जल थल वायु में मेडिकल के जो डायरेक्टर जनरल हैं वो बने हैं रजत दत्ता। तो ये सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, हाल ही में एशिया के सबसे अमीर व्यक्ति निम्न में से कौन बन गए? तो राइट आंसर होगा जॉन सेंसा। तो जॉन सेंसा ये हैं कहाँ के? चीन के व्यापारी, ठीक है, चीन के अरबपति हैं। और ये किस नाम से जाने जाते हैं? तो वाटर किंग ऑफ चाइना के नाम से ये जाने जाते हैं। कौन? जॉन सेंसा। तो ये बन गए हैं एशिया के सबसे अमीर व्यक्ति ब्लूमबर्ग बिलियनियर्स एशिया इंडेक्स के अनुसार। और दूसरे स्थान पर रहे हैं एशिया में मुकेश अंबानी। कौन रहे हैं दूसरे स्थान पर? मुकेश अंबानी। और अगर विश्व स्तर पर देखा जाए तो विश्व स्तर पर जॉन सेंसा की रैंक है कौन सी? ग्यारहवीं। और मुकेश अंबानी विश्व स्तर पर हैं बारहवें। और विश्व स्तर पर पहले स्थान पर कौन है सबसे अमीर व्यक्ति? तो जेफ बेजोस हैं, अमेजॉन के संस्थापक और ऑनर। तो ये भी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट हम देखते हैं, ये हैं जॉन सेंसा और ये रहे मुकेश अंबानी, दोनों को ही याद रखिएगा। हाल ही में निम्न में से किसे वर्ष 2020 के प्रतिष्ठित इंजीनियर्स पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? अभी हमने पीछे देखा कि विनोद कुमार यादव, ये क्या है, Railway बोर्ड के अध्यक्ष थे, इनके स्थान पर आ गए हैं कौन? सुनीत। ठीक है, तो अब जो बन गए हैं Railway बोर्ड के सुनीत शर्मा, उनके रिटायर मतलब विनोद कुमार के रिटायर्ड होने के बाद बने। तो विनोद कुमार को Railway में इनके आधुनिकीकरण और सुधार के लिए इनको institute institutions in engineering and technology के द्वारा प्रतिष्ठित 2020 के इंजीनियर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। ओके, तो विनोद कुमार यादव को आप याद रखेंगे, इन्हें दिया गया है 2020 का प्रतिष्ठित इंजीनियर्स पुरस्कार। ओके, हेमंत कुमार, ये इन्हें मिला है डीआरडीओ के द्वारा साइंटिस्ट ऑफ द ईयर का पुरस्कार। इन्होंने मैं न्यूमोनिया की दवा बनाई थी, कौन सी? न्यूमोसिस। ठीक है, और जो अदर ऑप्शन है इन्हें भी देख लेते हैं। नितल नारंग ये बन गई है भारतीय सॉफ्टवेयर फेडरेशन की पहली महिला अध्यक्ष। पंडित सतीश व्यास, इन्हें मिला है तानसेन पुरस्कार, राष्ट्रीय तानसेन पुरस्कार 2020 जो मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा दिया जाता है। ये कौन है? संतूर वादक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत और निम्न में से किस देश के बीच साइकोरॉस नामक एक अभ्यास आयोजित किया जाएगा? तो राइट आंसर होगा भारत और फ्रांस के मध्य। भारत और फ्रांस के मध्य यह साइकोरॉस जो अभ्यास है ये आयोजित किया जाएगा जनवरी 2021 के तीसरे सप्ताह में। ओके, डेट फिक्स नहीं है अभी, तो ये तीसरा वीक होगा उसमें से आयोजित किया जाएगा। तो कहाँ आयोजित किया जाएगा ये याद रखना है आपको। तो ये आयोजित किया जाएगा जोधपुर राजस्थान में। ओके, क्यों इंपॉर्टेंट है ये साइकोरॉस? तो ये इसलिए इंपॉर्टेंट है कि भारत और फ्रांस के राफेल फाइटर जेट इसमें क्या करेंगे, शामिल होंगे। तो ये इसलिए इंपॉर्टेंट है, तो ये आप याद रखेंगे। हम देख लेते हैं मैप में फ्रांस को। तो ये देखिए, ये रहा मैप में फ्रांस के पेरिस, राजधानी क्या है इसकी? पेरिस है। मुद्रा क्या है? करेंसी, तो यूरो है। 2024 के ओलंपिक कहाँ होंगे? फ्रांस में ही होंगे। और 2024 में चार नए गेम्स को शामिल किया गया है ओलंपिक में, स्केट बोर्डिंग, सर्फिंग, स्पोर्ट्स क्लाइंबिंग और आपका ब्रेक डांस। तो ये भी आप याद रखेंगे। फ्रांस के राष्ट्रपति कौन है? इमैनुअल मैक्रो हैं। प्रधानमंत्री हैं जिन कॉस्टेक्स। तो ये आप याद रखेंगे। और पेरिस के जो इसकी कैपिटल है, यहाँ पर किस किस का हेडक्वार्टर आपको मिलेगा? OECD का हेडक्वार्टर मिलेगा, यूनेस्को का हेडक्वार्टर आपको यहीं मिलेगा और फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स का भी हेडक्वार्टर आपको यहीं पर मिलेगा। ठीक है, तो ये इतने पॉइंट आप यहाँ से याद रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं आज का क्वेश्चन ऑफ द डे. हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा 26 दिसंबर 2020 को किस केंद्र शासित प्रदेश या राज्य में सेहत स्वास्थ्य बीमा कवरेज योजना प्रारंभ की गई थी? तो नए साल में आप सभी का नया नया सपोर्ट बिल्कुल हमारे चैनल को कीजिए। आपके लाइक करने से, कमेंट करने से चैनल को सपोर्ट मिलता है, तो अपना सपोर्ट बनाए रखिए। Thanks for watching and God bless you all.